अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे डिस्कशन करेंगे। जो टॉपिक है आज का हमारा वो है electricity का यूनिट, कि क्या होता है ये आखिर एक यूनिट ऑफ electricity, कौन सा appliances कितनी देर यूज़ करें तो वो एक यूनिट ऑफ electricity लेगा। इस यूनिट ऑफ electricity और Kilowatt-Hour में क्या रिलेशनशिप है और क्या है आजकल पाकिस्तान में एक यूनिट ऑफ electricity के बिल का रेट्स, ये सब अगर आप जानना चाहते हैं तो मेरा ये व्लॉग गौर से देखिए, ये आपके लिए बहुत काम का है। तो चलें एक नज़र रखते हैं अपने electricity के बिल पे। तो जैसा कि आपको नज़र आ रहा होगा कि ये electricity का बिल हमें यूनिट्स की फॉर्म में मिलता है। इस बिल में आपको नज़र आ रहा होगा कि बिल आया है 118 यूनिट्स और साथ में ही आपको यूनिट्स के साथ एक Kilowatt-Hour की टर्म भी नज़र आ रही होगी। तो जी हाँ, बिल्कुल यहीं से स्टार्ट होती है डेफिनेशन वन यूनिट की। तो एक यूनिट ऑफ electricity बराबर होता है एक Kilowatt-Hour के। एक Kilowatt का मतलब है हज़ार वाट। फॉर एग्जांपल, अगर आप एक वैक्यूम क्लीनर यूज़ कर रहे हैं जिसकी पावर है हज़ार वाट और इस हज़ार वाट पावर को अगर आप कंटिन्यूसली एक घंटे तक यूज़ करते रहेंगे तो ये बन जाएगा वन Kilowatt-Hour और ये इक्वल हो जाएगा वन यूनिट ऑफ electricity के। मतलब अगर किसी ने एक हज़ार वाट का वैक्यूम क्लीनर एक घंटे के लिए यूज़ किया तो वो एक यूनिट के बराबर होगा। तो आपको क्लियर हो गया होगा कि एक यूनिट ऑफ electricity का मतलब ये होता है कि अगर हम कोई भी appliances जिसकी पावर एक हज़ार वाट है उसको मुसलसल एक घंटे के लिए यूज़ करेंगे तो वो one unit of electricity consume करेगा। और एक यूनिट के रेट्स क्या होते हैं electricity के, वो हम आपको आगे जाके बताएंगे। अब मज़ीद एक्सप्लेन करते हैं कि इस Kilowatt-Hour में ये वाट की क्या टर्म है। वाट जैसा कि आपको पता है कि नॉर्मली एक पावर का यूनिट है और आपके घर में जितनी भी चीज़ें हैं लाइक फ़ैन हो गया, बल्ब हो गया, इन सब की एक वाट होती है। जिस तरह बल्ब सौ वाट का होता है, fridge दो सौ वाट का होता है और इसके अलावा आप डिफरेंट appliances की पावर देख सकते हैं वो कितने वाट की होती हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि मैंने जो आपको डेफिनेशन बताई उसमें यही बताया कि अगर हज़ार वाट की चीज़ एक घंटे तक चलेगी तो वो एक यूनिट कंज्यूम करेगी। तो अब हम डिस्कस करते हैं कि हमारे घर के डिफरेंट जो appliances हैं वो कितनी देर चल के कितनी बिजली यूज़ करते हैं। तो आए वन बाय वन डिस्कस करते हैं।
जैसा कि हमें पता है कि घर में हर चीज़ के अलग वाट होते हैं, हर चीज़ हज़ार वाट की नहीं होती। अगर हज़ार वाट की होती तो कैलकुलेशन सिंपल थी कि हज़ार वाट अगर आप एक घंटे के लिए यूज़ करेंगे तो वो वन यूनिट होगा, लेकिन हमारे घर में डिफरेंट चीज़ें डिफरेंट वाट की होती हैं। तो चले हम पहले सबके वाट बताते हैं आपको। घर में जो एक सीलिंग फ़ैन हर कमरे में लगा होता है वो पिचहत्तर वाट का होता है, बल्ब पच्चीस वाट का होता है, एलईडी टीवी चालीस वाट की होती है, fridge 200 वाट का होता है, इस्त्री 1100 वाट की होती है, वॉशिंग मशीन
250 वाट की होती है।
ओवन 1250 वाट का होता है और सबसे इम्पोर्टेंट AC जो है वो भी 1200 वाट का होता है, एक टन का AC। तो आप डिस्कस करते हैं कि कितने वाट की चीज़ को कितने घंटे चलाएंगे तो हमें एक यूनिट मिलेगा। फ़ैन की एग्जांपल लेते हैं। फ़ैन क्योंकि 100 वाट का होता है, अब इस 100 वाट के फ़ैन को अगर हमने 10 घंटे चलाया तो वाट पावर की यूनिट है और 10 घंटे ये वाट और आवर मिलके Watt-Hour बन जाएगा।
और ये फ़ैन 10 घंटे टोटल चल के 1000 Watt-Hour बिजली लेगा। और ये 1000 Watt-Hour एक यूनिट के बराबर है। मतलब अगर आपका पंखा दिन में 10 घंटे चलेगा तो वो आपको एक यूनिट देना पड़ेगा, और दो पंखे मतलब दो यूनिट।
इसी तरह बल्ब जो है एलईडी वो 25 वाट का होता है, तो 25 वाट को अगर आपने कितने घंटों से मल्टीप्लाई करेंगे तो 1000 आ जाएगा आउटपुट पे। तो आप सब बताएं।
जी हाँ, अगर हम 25 वाट को 40 घंटों से मल्टीप्लाई करेंगे तो तब आएगा 1000 Watt-Hour.
मतलब अगर 25 वाट का बल्ब मुसलसल 40 घंटों तक जलता रहे तो वो आपको एक यूनिट कंज्यूम करेगा। इसी तरह आपके कमरे में लगी हुई एलईडी जो कि 40 वाट की होती है वो मुसलसल अगर 25 घंटे चलती रहेगी तो वो इक्वल हो जाएगा
हज़ार Watt-Hour के, जो के बराबर होगा एक यूनिट के। नेक्स्ट है वॉशिंग मशीन।
मशीन जो कि 250 वाट की होती है और इस 250 वाट की वॉशिंग मशीन को अगर आप मुसलसल 4 घंटे चलाते रहेंगे तो ये आपका एक यूनिट कंज्यूम करेगी। इसके बाद हम डिस्कस करते हैं fridge. Fridge क्योंकि 200 वाट का होता है, लेकिन fridge का आपको ये मालूम है कि fridge जो है वो मुसलसल पूरा दिन नहीं चलता, तो fridge की पावर हम 24 आवर्स की बेस पे कैलकुलेट करते हैं। लेकिन क्योंकि fridge के अंदर एक थर्मोस्टेट होता है, जब टेम्परेचर अटेन हो जाता है तो वो fridge बंद हो जाता है, तो इसलिए हम ऑन the average जो fridge के वाट हैं उसको डिवाइड करते हैं 3 से। अगर 200 वाट का fridge है, इसको अगर हम 3 से डिवाइड करें तो सिक्सटी, 66 वाट इसमें बनते हैं। तो इस 66 वाट को अगर हम 24 घंटे तक यूज़ करेंगे तो ये हमारे पास
आ जाएगा 1600 Watt Hour के। और जैसा कि हमें पता है कि वन यूनिट बराबर होता है 1000 Watt Hour के।
कि मतलब यह है कि अगर आप fridge को मुसलसल 24 घंटे चलाएंगे तो वो आपका एक इशारिया छः यूनिट कंज्यूम करेगा। और 30 दिन पे अगर इसको हम कैलकुलेट कर लें तो एक fridge आपके एक महीने में टोटल 48 यूनिट्स यानी कि 48 यूनिट electricity के एक fridge कंज्यूम करता है एक घर में। लास्ट में हम डिस्कस करते हैं गर्मियों में सबसे ज़्यादा यूनिट यूज़ करने वाली चीज़ AC। AC जो है वो एक टन का 1200 Watt का होता है और अगर ये AC एक घंटे चलेगा तो वो आपका 1.2 यूनिट्स कंज्यूम करेगा। और अगर कोई बंदा इसको 24 घंटे चला के रखता है तो आपके एक दिन के 28 यूनिट सिर्फ AC कंज्यूम कर लेगा।
अब हम डिस्कस करते हैं कि एक यूनिट K-Electric आपको कितना चार्ज कर रहा है नवंबर 2023 में। अगर आप बात करें थ्री फेज़ मीटर की तो उसमें आपको पता है कि पीक और ऑफ पीक आवर्स होते हैं। तो ऑफ पीक आवर्स में हमें जो एक यूनिट कॉस्ट होता है वो तकरीबन पैंतीस रुपये का लगता है और पीक आवर्स में वही यूनिट इकतालीस रुपये का हो जाता है। तो आपको मैंने हर चीज़ appliances के यूनिट कैलकुलेट करना सिखा दिए। अब आप उसकी बेस पे ये बता सकते हैं कि आपके एक यूनिट में कितने पैसे लग रहे हैं। जिस तरह मैंने आपको बताया एग्जाम्पल कि वॉशिंग मशीन जो है अगर आप चार घंटे चलाएंगे तो वो आपको एक यूनिट का पड़ेगा। मतलब अगर आप वॉशिंग मशीन ऑफ आवर्स में चार घंटे चला रहे हैं तो वो आपको पैंतीस रुपये देने पड़ेंगे। और यही वॉशिंग मशीन अगर आप चार घंटे चला रहे हैं जो कि इक्वल होता है वन यूनिट के पीक आवर्स में, तो उसके आपको इकतालीस रुपये देने पड़ेंगे। तो ये तो थी आज की हमारी वीडियो जिसमें हमने आपको बताया कि एक यूनिट होता क्या है, एक यूनिट डिफरेंट appliances कितना कंज्यूम करती हैं कितने घंटे चलने के बाद, और एक यूनिट के रेट्स क्या हैं K-Electric के बिल में। और ये बहुत आसान है, K-Electric के अलावा अगर आप पंजाब साइड में रहते हैं, केपी के साइड में रहते हैं, वहाँ भी यूनिट कैलकुलेट बिल्कुल सेम है, बस रेट्स का डिफरेंस होगा। I hope कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही मुफीद होगी। अब आप इस वीडियो को अपने जहन में रखते हुए अपने appliances को उसके मुताबिक यूज़ करें। आप जितना उसको यूज़ करेंगे आपको पता लग जाएगा कि ये कितने यूनिट कंज्यूम कर रही है। जैसा कि अगर आपको पता है कि अगर आप एक एलईडी जो आपके कमरे में लगी है 40 Watt की, उसको मुसलसल आप 25 घंटे चलाएंगे तो वो आपको एक यूनिट कंज्यूम करेगी। तो इसी तरह आप हर चीज़ कैलकुलेट करें और ये मेरा वीलॉग देखें कंप्लीट और मेरे चैनल को subscribe करें। अल्लाह हाफिज़।